Hello guys, welcome to Piyush PCS और आज हम लोग देख रहे हैं इतिहासकालीन प्रमुख तथ्य। आज का विषय है sansadbhavan। चलिए देखते हैं। sansadbhavan का निर्माण 1921 से उन्नीस सौ उनतीस के दौरान किया गया था। यह एक विशाल वृत्ताकार भवन है। sansadbhavan की अभिकल्पना दो प्रसिद्ध वास्तुकार एडविन लुटियंस और हर्बर्ट बेकर ने की। इसकी आधारशिला 12 फरवरी 1921 को द ड्यूक ऑफ कनॉट ने रखी। इसके निर्माण में कुल छह वर्ष लगे। इसका उद्घाटन समारोह भारत के तत्कालीन गवर्नर जनरल लॉर्ड इरविन ने 18 जनवरी 1927 को आयोजित किया। sansadbhavan का केंद्र बिंदु केंद्रीय कक्ष या सेंट्रल हॉल का विशाल वृत्ताकार ढांचा है। भारत के संविधान सभा की बैठक इसी कक्ष में हुई थी। 1947 में अंग्रेजों से भारतीय के हाथों में सत्ता का इस कक्ष में प्रयोग अब दोनों सदनों की संयुक्त बैठक के लिए तथा राष्ट्रपति और विशिष्ट अतिथियां, राज्य या शासनाध्यक्ष के अभिभाषण के लिए किया जाता है। केंद्रीय कक्ष के दरवाजे के ऊपर पंचतंत्र में संस्कृत का एक पद्यांश में लिखा मिलता है, जिसका अर्थ है, मेरा है और होता है, यह पराया है। इस तरह की धारणा संकीर्ण मनों वालों की होती है। विशाल हृदय वालों के लिए सारा विश्व ही उनका कुटुंब है।
अब देखेंगे नए sansadbhavan के बारे में।
कुछ रोचक तथ्य। नया sansadbhavan वह नई इमारत है जिसमें भारत की संसद होगी। यह सेंट्रल विस्टा पुनर्विकास परियोजना का एक हिस्सा है जो सेंट्रल विस्टा को पुनर्जीवित करने के लिए शुरू किया गया है, जो नई दिल्ली के रायसीना हिल्स के पास स्थित भारत सरकार का केंद्रीय प्रशासनिक क्षेत्र है। नए sansadbhavan का विचार मौजूदा sansadbhavan की स्थिरता के डर से उत्पन्न हुआ, जो लगभग 100 वर्ष पुराना है। नए sansadbhavan के बारे में कुछ रोचक तथ्य। पीएम नरेंद्र मोदी जी ने 10 दिसंबर 2020 को भवन की आधारशिला रखी। इसमें 1272 सीटें होंगी, जिनमें से 888 लोकसभा के लिए और तीन सौ चौरासी सीटें राज्यसभा के लिए आरक्षित हैं। कहा जाता है कि इस इमारत की उम्र लगभग 150 साल है। नई इमारत का आकार त्रिकोण जैसा है। यह पुरानी इमारत से 10% छोटा है। विमल पटेल इमारत के मुख्य वास्तुकार हैं। टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड नए sansadbhavan के निर्माण का ठेकेदार है। निर्माण की कुल लागत आठ सौ बासठ करोड़ है। नए, नए sansadbhavan में एक महत्वपूर्ण स्थान पर सेनगोल नामक एक ऐतिहासिक राजदंड प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा रखा गया है। इसी के साथ आज का सेशन समाप्त होता है। कैसा लगा आप लोग को जरूर बताएं। जय हिंद, जय भारत।